हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? और एक बार फिर से आप लोग का स्वागत है मेरे अपने YouTube channel readable study point में, और मैं हूं राजेश। तो मैं आज आप लोग को पढ़ाने वाला हूं जो 100 मार्क्स के हिंदी है उसका fourth chapter. Okay, fourth chapter fourth chapter का नाम है अर्धनारीश्वर। ठीक, तो अर्धनारीश्वर जो चैप्टर है उसके पहले लेखक का परिचय दे दूंगा, फिर उसके बाद मैं उस जो अर्धनारीश्वर का समरी बता दूंगा। और समरी में ऐसा लाया हूँ आज कि जब सेम सेम टू सेम आप एग्जाम में लिख सकते हैं। ओके, तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले जो लोग मेरे चैनल पर नए हैं या मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब ना किया है तो जल्द से जल्द मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन बजा दे ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। ओके, तो चलिए जानते हैं अर्धनारीश्वर। अर्धनारीश्वर किनके द्वारा लिखा गया है? Ramdhari Singh Dinkar के द्वारा लिखा गया है ये चैप्टर। ओके, और ये अर्धनारीश्वर कहने का मतलब कि आधा नारी और आधा नर होना चाहिए, ठीक है ना। तो ये किस में है? सिर्फ ईश्वर ही ऐसा कर सकते हैं, ईश्वर में ही हो सकता है कि आधा नर और आधा नारी। तो हम सब जानते हैं कि शंकर जी यानी शिव जी, शिव जी और पार्वती जी का एक ऐसा काल्पनिक रूप है, कल्पित रूप है, जिसमें एक ही शरीर में आधा भाग शिव जी का है और आधा भाग पार्वती जी का है। तो उसी को हम लोग क्या कहते हैं? अर्ध अर्धनारीश्वर कहते हैं। ओके, तो चलिए पहले लेखक का परिचय जान लेते हैं, लेखक के बारे में। तो लेखक का जन्म, लेखक का जन्म 23 सितंबर 1908 में हुआ था। ओके, और निधन यानी मृत्यु 24 अप्रैल 1974 में इनका निधन हो गया था। ठीक, चलिए अब जन्म स्थान देखते हैं। इनका जो जन्म स्थान है सिमरिया बेगूसराय बिहार, यानी ये बिहार के हैं। बेगूसराय का जो सिमरिया जगह है वहीं पर इनका जन्म हुआ था। ओके, चलिए आगे देखते हैं। माता का नाम मनरूप देवी, पिता का नाम रवि सिंह था। ओके, तो माता पिता का नाम जान गए। और इनके बारे में एक इम्पोर्टेंट बात, Ramdhari Singh Dinkar को राष्ट्र कवि के नाम से भी जाना जाता है। ये राष्ट्र कवि इनको कहा गया है, ये राष्ट्र कवि से सम्मानित किया गया है इनको। ठीक, तो राष्ट्र कवि जैसे ही आए तो आप टिक कीजिएगा Ramdhari Singh Dinkar. ओके, तो चलिए आगे जानते हैं। आगे है इनकी शिक्षा के बारे में। ठीक, तो इन्होंने आरंभिक शिक्षा गांव में की थी। ओके, फिर उसके बाद 1928 में मोकामा घाट रेलवे हाई स्कूल में मैट्रिक किया था। 1932 में ये पटना के कॉलेज से बीए इतिहास ऑनर्स से पास कर गए थे। ओके, चलिए आगे जानते हैं इनके, इनका रुचि जो है साहित्यिक अभिरुचि। 1925 में छात्र सहोदर पहली कविता प्रकाशित हुई। जो 1925 की उम्र में इन्होंने क्या किया कि एक कविता लिख दिया छात्र सहोदर, ठीक, इनकी पहली कविता थी जो प्रकाशित हुई। देखिए वो मैट्रिक पास किए थे 1928 में, लेकिन तीन साल पहले यानी वो सेवन से ही उनका सेवन से क्या उनसे और पहले ही उनका रुचि था, जो सेवन में आकर उन्होंने एक कविता लिख दी और प्रकाशित भी हो गया छात्र सहोदर। ओके, चलिए आगे जानते हैं। छात्र जीवन में देश, प्रकाश, प्रतिमा की अनेक रचनाएं प्रकाशित हुई, यानी ये उन्हीं का क्या है, कविता है, ठीक, जो प्रकाशित हुई। क्या नाम है, छात्र जीवन में देश, प्रकाश और प्रतिमा की प्रतिमा की अनेक रचना है, ठीक, ये सब प्रकाशित हुए। फिर आगे देखते हैं इनकी कृतियाँ, इन्होंने क्या क्या लिखा, ठीक। तो प्रमुख काव्य, काव्य करने का मतलब कहानी, प्रमुख काव्य क्या है इनका देख लेते हैं। प्रणंग भंग, प्रणंग भंग उन्नीस सौ उनतीस में, रेणुका 1935 में, हुंकार 1938 में, रसवंती 1940 में। ओके, चलिए आगे है कुरुक्षेत्र 1946 में, रश्मि रथी उन्नीस सौ बावन में, नील कुसुम उन्नीस सौ चौवन में और उर्वशी, उर्वशी उन्नीस सौ इकसठ में। तो देखिएगा बुआ, जो उर्वशी है और रश्मि रथी ये थोड़ा इम्पोर्टेंट है, और एक कुरुक्षेत्र, ये तीनों जो है थोड़ा इनका जो रचना है काव्य खंड है उसमें बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है, पूछ सकता है एग्जाम में ऑब्जेक्टिव के रूप में कि कुरुक्षेत्र किन की रचना है, ठीक, या रश्मि रथी किन की रचना है, या उर्वशी किन की रचना है। तो ये इम्पोर्टेंट है ये तीनों, ठीक, उस सब में से ज़्यादा उर्वशी थोड़ा ज़्यादा इम्पोर्टेंट है ज़्यादा करके। ओके, तो ये तीनों पर फोकस ज़्यादा दीजिएगा। ओके, चलिए आगे देखते हैं। आगे प्रमुख गद्य, प्रमुख गद्य कहने का मतलब सॉरी बुआ, ऊपर वाला जो था वो कविता था और नीचे वाला कहानी है। तो प्रमुख गद्य कहने का मतलब कहानी, उनके क्या है कहानी देख लेते हैं। मिट्टी की ओर, मिट्टी की ओर लिखे थे 1946 में। संस्कृत के चार अध्याय, संस्कृति के चार अध्याय 1956 में। काव्य की भूमिका उन्नीस सौ अंठावन में लिखे थे, ठीक। तो ये इनकी प्रमुख गद्य खंड था। ओके, और ऊपर वाला पदखंड यानी काव्यखंड था। आगे देखते हैं इनको कौन कौन सम्मान मिला है। तो संस्कृति के चार अध्याय के लिए साहित्य एकेडमी, साहित्य एकेडमी पुरस्कार इनको मिला किसके लिए? संस्कृति के चार अध्याय के लिए। ओके, और फिर उनको उर्वशी के लिए भारतीय ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला, पद्म भूषण से सम्मानित भी किया गया इनको। ओके, उर्वशी के लिए। तो उर्वशी वेरी इंपॉर्टेंट है, ध्यान दीजिएगा उर्वशी पर, ठीक। ये Ramdhari Singh Dinkar का है। चलिए अब जानते हैं जो अर्धनारीश्वरी नारीश्वर है, इस ये जो कहानी है इसका सारांश। और सारांश ऐसा है कि आप सेम टू सेम एग्जाम में भी लिख सकते हैं, कहीं से छोड़ने की आवश्यकता नहीं है। मैंने उसी तरह से सारांश बनाया ही है। ओके, चलिए चलिए देखते हैं। प्रस्तुत निबंध अर्धनारीश्वर की रचना रा, राष्ट्रकवि Ramdhari Singh Dinkar ने की है। ओके, राम Ramdhari Singh Dinkar द्वारा ये निबंध लिखा गया है अर्धनारीश्वर। ऐसा माना जाता है कि अर्धनारीश्वर भारत का मिथकीय प्रतीक है। मिथकीय कहने का मतलब होता है काल्पनिक, ठीक, काल्पनिक प्रतीक है जिसमें दिनकर अपना मनचिता आदर्श निरूपित किया है। उन्होंने अपना मन का जो बात है उसको निरूपित किया गया किया है इस कहानी में, इस निबंध में। आगे है, मूलतः अर्धनारीश्वर भगवान शंकर और पार्वती का कल्पित रूप होता है। मैंने बताया था शुरू में ही शंकर जी और पार्वती जी का ही एक कल्पित रूप है। फिर आगे है, जिसका आधा अंग पुरुष और आधा अंग नारी का होता है। अर्धनारीश्वर इस बात पर का प्रतीक है कि स्त्री और पुरुष में कोई भेद नहीं है तथा एक का गुण दूसरे का दोष नहीं हो सकता। अर्थात अगर पुरुष में नारियों का गुण आ जाए, पुरुष में नारियों का गुण आ जाए तो उसकी मर्यादा कम नहीं होगी, बल्कि गुणों में अभिवृद्धि हो गई। कहने का मतलब है Ramdhari Singh Dinkar का कि जो अर्धनारीश्वर है वो क्या है, शंकर जी और पार्वती जी का ही एक कल्पित रूप है, जिसमें आधा अंग क्या है पुरुष का है और आधा अंग नारी का है। ओके, तो जो भगवान भी है वो क्या दर्शाना चाहते हैं कि स्त्री और पुरुष में, स्त्री और पुरुष में कोई भेद नहीं है, ठीक, वो दोनों एक समान है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि कोई पुरुष में नारियों का गुण आ जाता है तो उनको क्या कहा जाता है कि अरे ये आदमी तो महिला की तरह काम करता है, महिला की तरह बोलता है, तो उसका क्या होता है, बुराई करने लगता है। तो ऐसा बात नहीं है। अगर पुरुष में महिला का गुण आ जाए, नारी का गुण आ जाए तो उसकी मर्यादा कम नहीं बल्कि उसके गुणों में अभिवृद्धि होगी। क्यों? क्योंकि देखिए जो पुरुष है उसमें तो पुरुष का गुण है ही, लेकिन उसमें एक्स्ट्रा महिला का यानी नारी का भी गुण आ गया, तो उसके गुणों में वृद्धि हुआ, इंक्रीजिंग हुआ, ना कि डिक्रीजिंग। तो उसका तो और सम्मान करना चाहिए कि अरे वाह, इसमें पुरुष का भी गुण है और महिला का, स्त्री का भी गुण है, तो उसका जो गुण है उसमें विकास हो रहा है, ठीक है ना। तो उसका मर्यादा कम नहीं बल्कि गुण में अभिवृद्धि होगा। ओके, फिर है, लेकिन कृषि के विकास के बाद नारी की पराधीनता आरंभ हो गई। जो कृषि होने लगा, जब कृषि होने लगा, हम लोग जानने लगे कि नहीं हम लोग को कृषि करके फसल उगाना चाहिए, ठीक। तो हम जब ये जानने लगे तो फिर उसके बाद क्या हो गया कि हम ही लोग क्या कर दिए, मतलब हमारे जो पूर्वज वो नारियों को पराधीनता करना आरंभ कर दिए, यानी उनको घर से बाहर निकलना, पुरुषों के साथ कंधे से कंधा मिलाने वाला जो प्रचलन है उसको बंद कर दिए, ठीक। और कहा कि हम पुरुष हैं तो हम बाहर जाएंगे, खेत में काम करेंगे, तुम नारी हो तो तुम घर में रहो और घर का काम करो, ठीक। ये कब स्टार्ट हुआ? जब कृषि का विकास हुआ तब। लेकिन जब कृषि का विकास नहीं था तो उस समय आदि मानव लोग क्या करते थे कि महिला ये और पुरुष, महिला पुरुष दोनों क्या करते थे कि एक साथ मिलकर अपना भोजन तलाश करते थे, खाते थे कंधे से कंधे मिलाकर। लेकिन कृषि के विकास के बाद महिला पराधीनता का शिकार हो गई। ओके, फिर जिंदगी दो भागों में बट गई, नारी घर में और पुरुष बाहर रहने लगे। ओके, फिर आगे है, दोनों अपने कर्तव्य से विचलित हो गए, नर कर्कश और कठोर हो गया। नर क्या हो गया? कर्कश और कठोर हो गया, यानी एकदम कड़ा दिल का हो गया, एकदम कठोर भावना का हो गया। युद्ध में रक्त बहाते समय उसे इस बात का ध्यान नहीं रहा कि रक्त के पीछे जिनका सिंदूर बह रहा है उनका क्या हो गया। हाँ, क्या होगा? तो सही बात है कि जब पुरुष लोग युद्ध पर जाते हैं, वॉर पर जाते हैं, तो ये नहीं सोचते हैं कि उनकी जो पत्नी है, उनकी बीवी है, अगर उनको कुछ हो जाएगा तो उसके बाद उनका क्या होगा। नहीं, ये नहीं सोचते। वो पुरुष लोग सिर्फ चाहते हैं कि युद्ध होते रहे, कोई भी बात को प्रेम से भी सुलझाया जा सकता है, लेकिन वो प्रेम से नहीं, युद्ध चाहते हैं। और युद्ध के कारण हमेशा कोई ना कोई महिला विधवा हो जाती है, उनका सिंदूर उन, उसके पति के रक्त के साथ बह जाता है। ओके, तो फिर आगे देखते हैं कि और, और न ही उन सिंदूर वालियों को ही फिक्र है। और कब जी, और उनकी पत्नियां भी क्या होती है कि युद्ध पर जाने के लिए उनको प्रोत्साहित करती है। तो ऐसा नहीं है, कोई भी बात हो तो उसको बात से भी सुलझाया जा सकता है, युद्ध करना जरूरी नहीं है। और उनमें उसकी पत्नियां भी साथ देती है, यह नहीं सोचती है कि अगर उनके पति को, को कुछ हो जाएगा तो उनका क्या होगा, ये नहीं सोचती है। फिर दिनकर जी कह, कहते हैं कि अगर कौरवों की सभा में संधि वार्ता कृष्ण और दुर्योधन के बीच न होकर और जो कौरवों का जो सभा बैठा था उसमें संधि वार्ता कृष्ण और दुर्योधन के बीच वो सभा न होकर कुंती और गंधारी के बीच, कुंती और गंधारी के बीच हुई होती तो शायद आज महाभारत का युद्ध नहीं होता। हाँ सही बात है कि अगर पुरुष के जगह पर वहाँ कुंती, कुंती कहने का मतलब पांडवों की पांडवों की माँ और गंधारी कहने का मतलब कौरवों की माँ, अगर ये दोनों अगर सभा में रहती और ये सभा में एक दूसरे से वार्तालाप करती, संधि करती तो काश आज महाभारत का युद्ध न होता, महाभारत न होता, वहाँ पर शांतिपूर्वक राज चलते होता ना, ऐसा होता है उस टाइम। लेकिन उस टाइम क्या हुआ कि दुर्योधन और कृष्ण क्या किए कि वार्तालाप किए, संधि करने गए, जिस कारण वहाँ क्या हो गया, युद्ध का माहौल छिड़ गया। आगे है, Ramdhari Singh Dinkar ने इस निबंध में स्त्रियों के सम्मान को बढ़ाने पर बल दिया है। इन्होंने क्या क्या है कि स्त्री को अधिक से अधिक सम्मान मिले, इस पर उन्होंने बल दिया। उन्होंने गांधी जी और मार्क्स के विचारों, गांधी जी और मार्क्स के विचारों की वकालत की है। उन्होंने नारी जाति के सम्मान की बात कही है। जो गांधी जी और मार्क्स जी है, इन्होंने गांधी सॉरी महिलाओं के सम्मान की बात की है। तो इसलिए Ramdhari Singh Dinkar ने गांधी जी और मार्क्स का वकालत भी किया। ओके, फिर आगे है, उन्होंने गांधी जी की पोती द्वारा लिखित पुस्तक बापू मेरी माँ की चर्चा की है। जो गांधी जी की पोती थी उन्होंने एक पुस्तक लिखा था जिसका नाम था क्या, बापू मेरी माँ है। तो Ramdhari Singh Dinkar अपने इस कहानी में उस पुस्तक की भी चर्चा की है। फिर आगे है, जिसमें पुरुष में उपस्थित नारी के गुण, दया, क्षमा इत्यादि को बताया गया है। क्या की थी उसकी पोती, गांधी जी की पोती ने बापू मेरी माँ किताब में गांधी जी के दया, गांधी जी के दया, क्षमा और नारियों जैसा गुण को उस पुस्तक में बताया, दर्शाया कि बापू ने मेरी माँ की तरह भी सेवा की है, ये सब उन उस पुस्तक में बताया। तो इसलिए उस पुस्तक में गांधी जी के अंदर के नारीत्व को भी बताया गया है। ओके, तो ये सब बात जो है Ramdhari Singh Dinkar ने अपने अर्धनारीश्वर में समझाने का कोशिश किया है, जिससे हमको बहुत अच्छा सीख हम लोग को मिलता है कि हमें हमेशा नारियों का सम्मान करना चाहिए, हमेशा उनका सम्मान करना चाहिए, कभी उनको कैद करके नहीं रखना चाहिए, उनको हर पुरुष के साथ कंधे से कंधा मिलाकर चलने का हिस्सा मिलना चाहिए। ओके, तो आज का वीडियो यहीं पर समाप्त होता है। Thank you for watching this video. और वीडियो पसंद आया तो लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कर दीजिए जो लोग मेरे चैनल को अभी सब्सक्राइब नहीं किए या मेरे चैनल पर नए हैं। ओके, और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन जरूर बजा दीजिए ताकि हमारा लेटेस्ट वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंचे। ओके, तो आज के लिए यहीं पर okay, bye, good bye, all the best, जय हिंद।